Hello and good evening everybody, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study tips पर, जहां पे संकल्पना की जाती है और संकल्प की जाती है आपकी जीत की। तो आइए हम लोग जल्दी से जल्दी JPSC क्रैश कोर्स के अकॉर्डिंग आज हम आपके लिए लेकर आए हैं munda manki shasan vyavastha, जहां पे आपके एग्ज़ाम के व्यू से बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट Topics हम लोग यहाँ पे डील कर रहे हैं। और आज जो munda manki shasan vyavastha है, इन इस व्यवस्था के ऊपर मैं कुछ टॉप हम लोग वन लाइनर्स, कुछ top objective types and top हम लोग कुछ पॉइंट्स देखेंगे जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और जो भी हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। आते हैं सबसे पहले झारखंड की जनजातीय शासन व्यवस्था में आज हम लोग पढ़ रहे हैं munda manki shasan vyavastha। ठीक है, तो पहला पॉइंट इसका है, यहाँ पे हम लोग बहुत ही ज़्यादा मेहनत करके आप लोगों के लिए वन लाइनर बहुत ही टॉप टॉप के जो भी आपके लिए वहाँ पे लाइंस होते हैं या जो भी टॉप के आपके जो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं उसको हम लोग यहाँ पे छांट छांट कर आपके लिए वन लाइनर बनाकर लाते हैं ताकि आपको कम समय में ज़्यादा आउटपुट मिल सके। तो आइए शुरू करते हैं। हो समाज भी मुंडाओं की ही एक तीसरी शाखा है। ठीक है, देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, हो समाज भी मुंडाओं की ही एक तीसरी शाखा है, यानी कि मुंडाओं का ही एक यहाँ पे ब्रांच है हो समाज। ठीक है, मानकी मुंडा शासन व्यवस्था या हो, देखिए दोनों की बात की गई है, मानकी मुंडा शासन व्यवस्था या हो लोगों की पारंपरिक शासन व्यवस्था है। ठीक है, आगे आते हैं, मुंडा भाषा से हो भाषा मिलती है, याद रखना है किस भाषा से हो भाषा मिलती है, तो मुंडा भाषा से हो भाषा मिलती है, परंतु संस्कृति और स्वशासन व्यवस्था में किंचित भिन्नता है। मतलब इन दोनों के बीच में संस्कृति और स्वशासन व्यवस्था में थोड़ी बहुत जो भिन्नता है उसके बारे में भी हम लोग देखेंगे। ठीक है, वैसे पहले क्लास के जितने भी आ, हम लोगों ने अभी तक देखा है, जितने भी शासन व्यवस्था, उन सभी को आप लोग अगर मिस किए हो तो प्लेलिस्ट में जाकर आप चेक कर सकते हैं और वहाँ पे आपको सारी क्लासेस मिल जाएंगे। कम समय में आप ज़्यादा बढ़िया तरीके से तैयारी कर सकते हैं, इसीलिए हम आपके लिए यहाँ पे मेहनत करते हैं। आते हैं फोर्थ नंबर पे, जहाँ मुंडाओं की पढ़ा पंचायत बहुत कुछ उरांव से मिलती है। देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, मुंडाओं की पढ़ा पंचायत जो होती है वो उरांव से थोड़ा थोड़ा मैच करता है। हो लोगों की स्वशासन व्यवस्था पारंपरिक रूप से आज भी बनी हुई है। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे।
देखिए, इस व्यवस्था के लिए हम लोग जानते हैं कि प्रत्येक व्यवस्था, कोई भी शासन व्यवस्था चल रहा है तो उसके लिए कहीं ना कहीं एक आधिकारिक रूप से कुछ कुछ अधिकारी चुने जाते हैं, कुछ कुछ अधिकारी चुने जाते हैं और इसी यही अधिकारी क्या करते हैं, पूरे शासन व्यवस्था को चेक करते हैं, चलाते हैं और जो भी अनुमानित जिस तरह का दायित्व इनको दिया जाता है या जिस तरह का पदभार दिया जाता है उसको निभाते हैं। तो आइए यहाँ पे देखते हैं munda manki शासन व्यवस्था में कौन-कौन सा स्वशासन पदाधिकारी के लिए दायित्व या पद है। तो इन इनकी इस व्यवस्था में निम्नांकित पदधारी स्वशासन का दायित्व निभाते हैं। कौन-कौन है? पहला मुंडा, दूसरा डाकुआ, तीसरा मानकी, चौथा तहसीलदार, पांचवा मानकियों। देखिए मानकी और मानकियों दोनों में क्या डिफरेंस है अभी हम लोग हम देखेंगे, एक एक के बारे में भी हम लोग समझेंगे। छठा नंबर में दियूरी और सातवां नंबर में यात्रा दियूरी। ठीक है, तो अब मुंडा क्या होता है, उनका क्या मिलता है, जो शासन व्यवस्था में वो पद होता है मुंडा का, तो उनका क्या होता है। तो ग्राम के प्रधान को मुंडा, जो हेड होते हैं, हेड ऑफ द गांव या विलेज, ठीक है, हेड ऑफ द विलेज जो होता है उनको मुंडा कहा जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, मुंडा ग्राम के प्रधान को मुंडा कहा जाता है। देखिए याद रहेगा, मुंडा ग्राम के प्रधान को मुंडा कहा जाता है, हो गया। जबकि आजकल मुंडा जाति के सभी लोग मुंडा कहलाते हैं और वो लिखते हैं, मतलब वो टाइटल जो होता है ना, टाइटल कि प्रत्येक नाम के पीछे जो एक टाइटल लगाते हैं, तो सभी लोग आजकल इस जाति के लोग सभी लोग अपने नाम के पीछे या मुंडा लगा देते हैं। जैसे कि हमारे पूर्व सीएम, आप लोग जान रहे हैं झारखंड के पूर्व सीएम अर्जुन मुंडा, वो भी मुंडा लगा रहे हैं। यानी कि ये चीज़ जाति के सभी लोग मुंडा लिखते हैं और कहलाते हैं और लगाते भी हैं नाम के पीछे। ठीक है, आते हैं हो समाज में मुंडा का पद होता है। देखिए हो समाज में मुंडा का पद होता है जो गांवों के मुखिया के लिए प्रयुक्त होता है। यानी कि मैंने जो बोला कि गांव का जो हेड होता है उसके लिए, तो हो समाज में इस मुंडा शब्द का प्रयोग होता है। ठीक है, इसका क्षेत्र प्रशासन, न्याय तथा लगान लेने का है। देखिए एक तो प्रशासन यानी कि शासन व्यवस्था को ये देखता है, शासन व्यवस्था या प्रशासन आप लिख लीजिए, प्रशासन को देखता है। साथ ही जो टैक्स वगैरह लेते हैं गांव देहात में, जो टैक्स जो रहता है पंचायत के लिए, कुछ शासन व्यवस्था में जो लागत लगती है उन सभी के लिए कुछ कुछ टैक्सेस वगैरह लगाते हैं, तो उनका भी देख रेख मुंडा के ही अधीन होता है, यानी कि उन्हीं के अंडर में होता है। ठीक है, अब डाकुआ क्या है, तो मुंडा पदा पदधारी ग्राम प्रधान के सहयोग के लिए डाकुआ होता है। जो मुंडा जी होते हैं यहाँ पे, मुंडा यानी कि जो मुखिया होते हैं गांव के, उसके नीचे जो होते हैं इसी को डाकुआ कहा जाता है। याद रहेगा सभी को।
ठीक है, याद हो गया सभी को। आगे बढ़ते हैं हम लोग। यह मुंडा के सामाजिक एवं प्रशासन संबंधित सूचना को लोगों तक पहुंचता पहुंचाया जाता है, यानी कि जैसे कोई मीटिंग्स होनी है, कोई बैठक होनी है अपने गांव में, ठीक है, या कोई किसी भी तरह का कोई भी कार्यभार हो या किसी भी तरह का कुछ सूचना हो, तो वो क्या होगा, गांव के सभी लोगों तक पहुंचाना इस डाकुआ का काम होता है, यानी कि मुंडा के अंडर में जो रहते हैं नीचे, ठीक है, उनके सहयोगी हैं ये, ठीक है, इनका एक असिस्टेंट आप मान लीजिए। आगे बढ़ते हैं। एक तरह से यह मुंडा पदधारी लोगों का स्वशासन व्यवस्था का संदेश वाहक, यानी कि एक मैसेंजर, मैसें, मैसेंजर का ये काम करते हैं। ठीक है, तो डाकुआ आपको समझ में आ गया, ये मैसेंजर होते हैं मुंडा का, जो कि स्वशासन व्यवस्था का किसी भी तरह का सूचना होता है तो लोगों तक पहुंचाते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग और मानकी के बारे में समझते हैं कि ये मानकी कौन सा शासन व्यवस्था में जो पदाधिकारी हैं उनका क्या यहाँ पे योगदान होता है और उनका पद का क्या-क्या काम होता है। देखिए 15 से 20 गांव के ऊपर एक मानकी होता है। देखिए एक गांव के ऊपर क्या होगा, इसका मुखिया मुंडा हो गया, फिर दूसरे गांव का मुखिया भी फिर मुंडा हो गया। इसी तरह जब 15 से 20 गांव मिला देंगे तो उसके ऊपर एक मानकी होता है, याद रखना है। ठीक है, कितना गांव, गांव लगभग 15 से 20 गांव। देखिए 5 से 10 गांवों का एक पीढ़, इसको पीढ़ बोला जाता है। जब पाँच से दस, पाँच से दस गांवों का जब एक विलेज का ग्रुप बन जाएगा तो इसको बोला जाता है पीढ़। ठीक है, आ, इसका अर्थ होता है ग्राम पंचायत पारंपरिक रूप से माना जाता है। ठीक है, समझ में आया, यानी कि ग्रामों का, सभी गांवों का एक पंचायत पीढ़ कहा जाता है। ठीक है, कितने के मतलब दौरान, मतलब कितने के गैप के अंदर, 5 से 10 के बीच का। ठीक है, और उससे ज़्यादा अगर 15 से 20 हो जाएगा तो फिर मानकी चले जाएंगे उसके ऊपर। ठीक है, मतलब कि कहने का ये मतलब है कि अगर किसी भी तरह का शासन व्यवस्था में कोई भी तरह का सुनवाई हुआ और वहाँ से कोई बैठक हुआ और मुंडा के द्वारा सॉल्व नहीं हुआ तो वो पीढ़ पे जा सकते हैं, और पीढ़ द्वारा सॉल्व नहीं हुआ तो फिर वो मानकी के पास जा सकते हैं। ठीक है, मानकी की बैठक में सभी मुंडा तथा डाकुआ बैठते हैं। जितने भी डाकुआ हुए और जितने भी मुंडा हुए सभी यहाँ पे हिस्सेदारी लेंगे, यानी कि सभी उस बैठक में रहेंगे और आगत मामलों का सबकी सहमति से मानकी अंतिम फैसला देता है। यानी कि जितना भी कुछ यहाँ पे प्रॉब्लम होता है, क्रिएट होता है, वो सभी मुंडा है ना, 15 से 20 गांव का मुंडा और डाकुआ, डाकुआ और मुंडा दोनों मिलकर क्या कहते हैं, मानकी का सहयोग करते हैं फैसला लेने में, अपना विचार विमर्श वहाँ पे रखते हैं और अंतिम फैसला फिर मानकी ही समझाते हैं, सुलझाते हैं और मानकी ही बताते हैं कि ठीक है सबका सुन लिया हम लोगों ने, अब जो ये फैसला है ये इस तरह से फैसला है। ठीक है, और वो फैसला सभी के द्वारा मान्य होता है, मानकी जो फैसला कर दिया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्या होता है तहसीलदार। देखिए लगान वसूली के लिए जहाँ भी टैक्स वगैरह वसूली जाएगा, कोई भी किसी भी तरह का अगर टैक्स होगा तो उसको लगान वसूली के लिए मानकी का सहयोगी होता है। हम लोग जानते हैं मानकी का दो काम होगा। मानकी का कौन कौन सा काम होता है, एक तो शासन व्यवस्था देखेगा यानी कि प्रशासन, प्रशासन व्यवस्था देखेगा, और दूसरा क्या होगा टैक्स वगैरह का व्यवस्था, ये दोनों देखता है ये। तो इसका जो टैक्स व्यवस्था है तो इसके लिए एक असिस्टेंट रखता है कि ये चीज़ की जानकारी हमको तुम देते रहना और तुम्हें हर एक चीज़ का यहाँ पे सहयोगी के रूप में तुमको बदला जाता है। तो इसको क्या बोला जाता है, तहसीलदार। क्या बोला जाता है, तहसीलदार बोला जाता है। ओके, याद हो गया सभी को? एकदम क्लियर कॉन्सेप्ट रखना है क्योंकि क्वेश्चन डायरेक्ट ही सबसे पूछा जाता है कि आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा कि मानकी का सहयोगी क्या कहलाता है। munda manki शासन व्यवस्था में मानकी का सहयोगी क्या कहलाता है, तो आपको तहसीलदार वहाँ पे ऑप्शन सभी रहेंगे, आपका डाकुआ भी वहाँ पे ऑप्शन रहेंगे, मैं बता दे रहा हूँ, लेकिन वहीं पे थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो जाता है। तो इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपसे। गाँव के मामले मुंडा पदाधारी ही सुलझाते हैं, गांव के जो भी मामले होते हैं वो मुंडा पदधारी ही समझाते हैं, ठीक है। यदि मुंडा पदधारी से निपटारा नहीं हो सका तो वो कहाँ जाएगा, मानकी में जाएगा, याद है ना। मुंडा पदधारी से नहीं तो उससे हायर, मतलब एक तरह से सोचिए हायर कोर्ट हो गया वो, ठीक है। मानकी मामलों पर निर्णय करता है। और मानकी के बारे में अभी हम लोग जस्ट पीछे पढ़े कि वो निर्णय कैसे करता है, तो सभी के राय परामर्श से जितने भी मुंडा हुए वो भी वहाँ पे बैठते हैं और डाकुआ हुए वो भी वहाँ पे बैठते हैं, और सब यहाँ पे राय परामर्श, इनका भी राय परामर्श लिया जाता है कि क्या प्रॉब्लम है, इस इशू को कैसे हम लोग सॉल्व करें, और इसके बाद मानकी उसका निर्णय सुनाते हैं, फैसला सुनाते हैं। आगे बढ़ते हैं और पाँच नंबर में हम लोग देखते हैं मानकियों क्या होता है। मानकियों की समिति, अभी हम लोगों ने बोला एक मानकी, एक मानकी कितना हो गया, पंद्रह से बीस गांव के बीच में एक मानकी हुआ। एक मानकी कितना हो गया, पंद्रह से बीस गांव के बीच में एक मानकी हुआ। लेकिन अगर मानकियों बोले यानी कि प्लूरल, मतलब एक मानकी, तो इसी तरह से पंद्रह से बीस और कोई ऐसा गांव होगा जहां पे एक मानकी और होंगे, ठीक है। तो इस तरह का जहां पे भी प्रॉब्लम होगा तो फिर मानकियों का मतलब अलग अलग मानकियों का समूह को हम लोग मानकियों कहते हैं, ठीक है। इनका समिति होता है। मानकियों की समिति यदि मामला पेचीदा हो जाता है तो बनाया जाता है, ठीक है। ऐसी स्थिति में तीन मानकियों की एक समिति गठित होता है, यानी कि तीन अलग अलग मानकियों को बुलाया जाता है और समिति गठित होता है। तीनों विचार विमर्श करके फिर फैसला सुनाते हैं, ठीक है। समझ में आया?
आते हैं दिवरी क्या होता है। यह गांव का पुजारी होता है। दिवरी क्या होता है? गांव का पुजारी होता है जिसे दिवरी कहते हैं। ये क्या होता है? पूजा पाठ, शादी विवाह, पर्व त्योहार, इनका इनका प्रमुख भूमिका रहता है इन सभी में, ठीक है। पारंपरिक स्वशासन व्यवस्था में दिवरी का सहयोग मुंडा तथा मानकी दोनों को मिलता है। देखिए यहाँ पे कितने साफ साफ शब्दों में आपको बता दिया गया है कि मुंडा और मानकी दोनों को इसका व्यवस्था मिल जाता है पारंपरिक स्वशासन में दिवरी के द्वारा, याद रहेगा ना। तो दिवरी कौन होते हैं? एक गांव का पुजारी होते हैं जो कि पूजा पाठ, शादी विवाह, पर्व त्योहार इसकी भूमिका में ये अदा करते हैं या इनका प्रमुख रहता है इस भूमिका इन सब चीज़ में। विशेषकर धार्मिक मामलों में दंड निर्धारण देवरी का भूमिका में ही होता है। यानी कि याद रखिएगा देवरी क्या कहते हैं, अगर किसी तरह के धार्मिक अनुष्ठान तो या किसी भी तरह का धार्मिक प्रॉब्लम हो गया तो उसमें देवरी ही क्या करते हैं, वो फैसला सुना सकते हैं। अगर देवरी से फिर नहीं हुआ वो फैसला तो फिर मानकी के ऊपर जाता है, है ना। उसके मतलब उससे पहले मुंडा के पास जाता है, फिर मुंडा से मानकी के पास जाता है, ठीक है। ये प्रोसेस इस तरह से होता है। आते हैं यात्रा दिवरी क्या होता है। थोड़ा सा वन लाइनर है, टॉप मतलब मतलब कि जितने हमारे पास आ, जितने हमारे पास ये हैं नोट्स हैं या जितने तरह के बुक हैं सभी से हम लोगों ने छांट छांट के यहाँ पे वन लाइनर बनाया है और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट हम लोगों पॉइंट को यहाँ पे नोट किया ताकि आपको आसानी हो, सहूलियत हो आपके एग्जामिनेशन के व्यू से और कम टाइम में आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी मिले, यही हमारी कोशिश रहती है। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके या टैप करके उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर से ज़रूर प्रेस कीजिए। और आपको अगर किसी भी टॉपिक पे इस तरह के वन लाइनर्स चाहिए या शॉर्ट में आपको तैयारी करनी है तो आप नीचे ज़रूर कमेंट करें, हम आपको कमेंट के द्वारा यानी कि कमेंट को देखकर हम लोग उसके ऊपर में इस तरह के क्लास वीडियो हम लोग बनाएंगे और वो भी बहुत शॉर्ट टाइम में आप उसको देख भी सकते हैं। आते हैं यात्रा देवरी क्या होता है। ये देवरी जो अभी हम लोगों ने पढ़ा, देवरी का सहयोगी होता है। गांव में देवी देवता पूजा पाठ ये सब जो भी शादी ब्याह होता है ना, तो उसका देवरी के साथ ये उनको निभाता है, मतलब देवरी का एक असिस्टेंट हो गया, बाकी सारे काम ये करते हैं। हो समाज में भी सरकारी पंचायत और पारंपरिक पंचायत दोनों साथ साथ चल रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ याद रखना है। तो यहाँ तक आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लोगों ने डील किया, इसके जो भी शासन व्यवस्था हम लोगों ने भी पढ़ा और आशा करते हैं कि आपको बहुत ही बेहतरीन लगा होगा ये सेशन और आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयुक्त होगा। आप JPSC स्पेशल बैच को यहाँ पे, पीटी स्पेशल बैच को आप यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब में हमारे ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर पे या तो फिर ईमेल आईडी पे या तो फिर टेलीग्राम पे आप ज्वाइन करके हमसे बात कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं, या आपका कोई और किसी भी तरह का इशू हो तो आप नीचे कमेंट में लिख सकते हैं, हम कोशिश करेंगे आपकी जल्दी से जल्दी उस इशू पर वीडियो बनाई जाए। Like share and subscribe करना मत भूलिएगा, क्योंकि हमारी मेहनत बहुत होती है। आप लोगों का ज़रा सा भी अगर हेल्प हो जाए तो हमारी मेहनत सक्सेसफुल और सफल मानी जाएगी। हमारे और भी कुछ बैचेस चल रहे हैं एसएससी सीजीएल के लिए, सीएचएसएल के लिए, आरआरबी, एनटीपीसी और ग्रुप डी दोनों के लिए। आने वाले JPSC के लिए तो हमारी स्पेशल बैच है ही। BPSC, UPSI, junior engineer, assistant engineer, बाकी बहुत तरह के अलग अलग फ्री ऑफ कॉस्ट बैच चल रहे हैं। और हाँ, एक खास न्यूज़ मैं बता दूं, अगर आपको ये पीडीएफ या किसी भी लेक्चर का आपको पीडीएफ चाहिए फ्री ऑफ कॉस्ट, तो आप नीचे कमेंट कीजिए अपना ईमेल आईडी, मैं आपको पीडीएफ आपको ईमेल के ज़रिए आपको सेंड कर दूंगा। अदरवाइज़ हमारा टेलीग्राम जो लिंक दिया होगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस टेलीग्राम पर ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, फिर आपके साथ नए कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, और आपके कम समय में यानी कि बचत समय को ध्यान में रखते हुए कुछ परफेक्ट तैयारी की कुछ हम लोग कड़ी फिर से लेकर आएंगे। तब तक के लिए thank you. इसी तरह हमारे Study Tips चैनल के साथ बने रहिए, हम लोग फिर मिलते हैं आपके साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जोहार झारखंड, धन्यवाद।